अगर यही सिनेरियो जो आज चल रहा है वो पीके से पहले या पीके के बाद चल गया होता तो शायद कई चीज़ें ठीक हो सकती थी और ये लोग सुधर जाते। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम पीयूष, आप देखते हैं QuestionHour Bharat. aamir khan की फिल्म या यूँ कहें कि एक फॉरेन की फिल्म फॉरेस्ट गंप की रीमेक या कॉपी कुछ भी कह सकते हैं, उनकी जो फिल्म है lal singh chaddha वो रिलीज़ होने वाली है। ये एक वीडियो प्रमोशनल वीडियो नहीं है, कोई क्रिटिसिज्म कुछ ऐसा नहीं है, लेकिन जो चल रहा माहौल है कि कैसे बॉयकॉट ट्रेंड हुआ, बॉयकॉट किया ही क्यों जा रहा है, इसके पीछे भी एक बहुत डिटेल और पुराना रीज़न है। इसलिए कभी ना हिस्ट्री को भुलाना नहीं चाहिए ताकि आप दोबारा वही गलतियाँ ना कर सकें। अगर यही सिनेरियो जो आज चल रहा है वो पीके से पहले या पीके के बाद चल गया होता तो शायद कई चीज़ें ठीक हो सकती थी और ये लोग सुधर जाते। aamir khan की इस आने वाली पिक्चर में क्या कॉन्ट्रोवर्शियल है, ऐसा कुछ ट्रेलर को देख कर नहीं समझ में आ रहा कि किसी की भावनाएं आहत हुई हैं या अभी कुछ ताज़ा ताज़ा उभर के आ गया जो aamir khan की गलती है और ऐसा उनको नहीं करना चाहिए था। ये बात पुरानी है, ये पीके के टाइम की है और ये और पुरानी जाती है जो बॉलीवुड की पूरी रीत है। तो पीके में कैसे दिखाया गया कि देवी देवता खो गए हैं, हिंदू देवी देवता स्पेसिफिकली मतलब माता लक्ष्मी, गणेश जी, शिव जी, इन सब की पोस्टर्स लगाए गए मिसिंग गॉड्स। और अगर कोई आके मुझसे ये कहे कि वो तो ये दर्शाना चाहते थे कि सारे हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सबके लिए था और सबके भगवानों के ऊपर एक ये था क्वेश्चन मार्क लगाया गया, लेकिन तो क्या कोई ये कह सकता है कि भगवान शिव की फ़ोटो के बगल में अल्लाह या मोहम्मद कुछ भी ऐसा लिख के, उनकी चलो फ़ोटो नहीं है, कोई आकृति नहीं है, कोई आ, सबूत नहीं है, कुछ नहीं, अगर ऐसा, तो क्या कोई कुरान की फ़ोटो डाल के अल्लाह मोहम्मद का बस लिख के मिसिंग लिख सकता था? और ऐसा लिखने के बाद क्या aamir khan का बॉयकॉट छोड़ो सर तन से जुदा होने के नारे नहीं लगते? क्या वो आज जिंदा होते? इसके बाद कोई बस जवाब दे दे मुझे, तब मैं मान लेता कि वो पिक्चर सेकुलर, पार्शियल और अनबायस थी। और फिर उस पिक्चर में दिखाया जाता है कि कैसे शिव जी का कैरेक्टर धारण करने वाला व्यक्ति स्टेज, बिल्कुल आप दिमाग में देखिए, स्टेज पे अनाउंसमेंट होती है कि फियरलेस फियर्स शिवा और तांडव करते हुए आते हैं, और वहाँ एक डरपोक व्यक्ति शिव के किरदार में भाग के आता है, लोगों के बीच में टेबल के नीचे ऐसे चल के जाता है, बच्चों बच्चों की तरह मतलब घुटने पे चल के जाता है। तो ये आपके दिमाग में क्या डालने की कोशिश की गई? हिंदू देवी देवताओं को मजाक बनाने की कोशिश क्यों की गई? और अगर आप ऐसा कर रहे थे कि मजाक बनाने का इंटेंशन नहीं है हमारी, वो तो बस ऐसे ही एक हिस्सा है, एक सीन है, तो भाई आपने अल्लाह, मोहम्मद, कुरान और क्रिश्चियन के जीसस, इन सब के बारे में सब एकदम इक्वल लेवल पे क्यों नहीं किया? क्योंकि आप कर नहीं सकते थे, क्योंकि आपका एजेंडा, माइंडसेट, नैरेटिव कुछ और था, आप डिलीवर ही कुछ और करना चाहते थे। और यही नाराज़गी उस वक्त से लेके अभी तक है। फिर आपके बयान आते हैं, आपकी पत्नी के बयान आते हैं, आप टर्की में जाके एर्डोगन से मिलते हैं, फिर आप कहते हैं कि नहीं भैया, ट्विटर पे जब बॉयकॉट ट्रेंड हो, आपको आपका पैसा फंसा हुआ नज़र आता है। और जो मैं हर बार कह रहा हूँ, बॉलीवुड को टारगेट करना है, बॉलीवुड से जवाबदेही मांगनी है, बॉलीवुड को सबक सिखाना है, तो उनके पॉकेट पर वार करिए। उनके सौ सौ दो दो सौ करोड़ जब फंसे होते हैं और आप तब कहते हैं कि हम पिक्चर देखने नहीं जाएंगे, जैसे शमशेरा के साथ हुआ, तो तब उनको लगता है कि नहीं, हमें आके बोलना पड़ेगा कि भैया मैं देश, इस देश से प्यार करता हूँ, मुझे बुरा लग रहा है कि आप मेरी पिक्चर नहीं देखेंगे। और aamir khan ने बाकायदा सब चीज़ें कही हैं। और करीना कपूर मैडम ने तो एक बार इंटरव्यू में ये तक कह दिया था, जिसको देखना है देखे, जिसको नहीं देखना है ना देखे। aamir khan ने पीके पिक्चर के द्वारा ये ही कहने की कोशिश की, और aamir khan ने कई बार खुद भी सत्यमेव जयते में ये साबित करने की कोशिश की कि जो दूध चढ़ाया जाता है शिवलिंग में, वो पैसा क्यों वेस्ट किया जाता है, गरीबों को दिया जाए तो हमारे देश की गरीबी मिटे। तो मुझे लगता है शिवलिंग पे जितने लोग दूध चढ़ाते हैं तो मुसलमान तो नहीं चढ़ाता, क्रिश्चियन तो नहीं चढ़ाता, तो बहुत बड़ी आबादी में हिंदुओं को इंक्लूड करके बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो आपकी पिक्चर देखने जाते होंगे। आपकी पिक्चर ना देखें, पैसा वेस्ट ना करें, तीन तीन सौ चार सौ, दूध दस रुपये का भी आता है एक पैकेट, तीन तीन चार चार छः छः सौ एक एक हज़ार रुपये की टिकट ना खरीद के गरीबों का पेट भरा जाए अगर, तो बहुत गरीबी खत्म हो जाएगी, सबका एक्टिविज्म तभी नज़र आ जाएगा। शमशेरा में भी ठीक वैसे हुआ, शमशेरा बहुत गंदी वाली फ्लॉप चली गई। और आपको बता दूं कि मैंने ये पिक्चर नहीं देखी है, अपने पैसे बचाए हैं। हाँ, मैंने उस पैसे का यूटिलाइजेशन अभी तक कहीं नहीं किया है, इंटेंशनली मैंने आ, पैसे बचाने के लिए वो पिक्चर नहीं देखी, मेरा मन ही नहीं था देखना, क्योंकि वो ट्रेलर में ही HINDU फोबिक लग रहा था, ट्रेलर में ही विलेन को पूरा तिलकधारी चोटीधारी ऐसा लग रहा था, मतलब कि अटायर से पूरा HINDU और मानसिकता से विलेन क्रूअल, और हीरो कैसा है, एकदम गधे बेवकूफ़ जाहिलों जैसा जंगली। तो अगर आप ये पोर्ट्रे करना चाहते हैं तो मैं पिक्चर नहीं देखूंगा। ट्रेलर से ही मुझे बहुत कुछ समझ में आ गया है, मैंने माइंड मेकअप कर लिया कि मुझे नहीं देखना पिक्चर। और ऐसी सेम मानसिकता जो रक्षाबंधन पे पिक्चर आ रही है अक्षय कुमार की, उसकी राइटर द्वारा किया जा रहा है, वो अपने पुराने HINDU फोबिक ट्वीट्स डिलीट कर रही हैं मैडम, जहां वो गौमूत्र के बारे में, BHARAT को लिंचिस्तान के बारे में, जय श्री राम के वॉर क्राई के ना, नारे के बारे में लिख रही हैं, और वो सारे डिलीट कर रही हैं। वो क्यों, किस बात का डर है? और डर था तो लिखा क्यों था? इसका मतलब ये कि आप किसी नैरेटिव से कुछ काम कर रही हैं। ये पूरा बॉलीवुड एक एक करके अपने, मतलब उसी टाइम पे असली इनका रंग दिखता है जब इनकी कोई पिक्चर आने वाली होती है। क्योंकि फिर क्यों ऐसा होता है कि बॉलीवुड और अलग अलग इंडस्ट्री के लोग, चाहे क्रिकेट इंडस्ट्री हो चाहे बॉलीवुड, लोग बार बार आके कहते हैं दिवाली मत मनाओ, हर तरह का पॉल्यूशन होगा, होली मत खेलो, पानी की वेस्टेज होगी। लेकिन ये वही लोग हैं ना, जब ये बॉलीवुड होली ऑर्गेनाइज कराता है तो अनगिनत मात्रा में पानी बर्बाद होता है। इनकी शादियाँ होती हैं, इनकी पार्टीज़ होती हैं, तो अनगिनत मात्रा में बम फोड़े जाते हैं, पटाखे फोड़े जाते हैं। ये वही लोग हैं जिनको जानवरों के, कुत्तों के स्पेसिफिकली चिंता होती है कि दिवाली में बिल्कुल उनके कान के पर्दे फट जाएंगे, होली में रंग लग जाएगा तो स्किन इन्फेक्शन हो सकता है, बहुत बीमारियां हो सकती हैं, जानवरों की जान जा सकती है, स्ट्रे डॉग्स की बहुत चिंता होती है इनको। लेकिन क्या इनको कभी ये चिंता होती है कि BHARAT में मजहब के नाम पे एक ऐसा त्यौहार मनाया जाता है जहाँ जानवर काटे जाते हैं, बकरी से लेके गाय तक, बैल, सांड, ऊँट, मतलब इनको जो मिल जाए सुअर छोड़ के सब काटते हैं। तब क्यों नहीं बोलते? पूरा पूरा एक फेस्टिवल है, तब तो बधाई दी जाती है। बॉलीवुड का कोई नहीं बचेगा जो बधाई नहीं देगा इस बात की। तो यहाँ पे बॉलीवुड का HINDU फोबिक नैरेटिव जो है क्लियरली आउटबर्स्ट हो जाता है, क्लियरली एक्सपोज हो जाता है। और अगर इनको लगता है कि इनकी छोटी-छोटी माफ़ियाँ मांग लेने से, छोटा-छोटा ये जाहिर कर लेने से कि हम बहुत देशभक्त हैं, बहुत प्यार करते हैं देश से, पिक्चरें हमारी देख लो, तो इससे आप लोगों का दिया हुआ पुराना जख्म भरने वाला नहीं है। उल्टा आप लोगों की हिपोक्रेसी और एक्सपोज होती है कि पैसे के लिए आप किसी भी हद तक गिर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। मैं चाहता हूँ कि दर्शक अगर मेरी बात समझ रहे हो कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, नए हो तो सब्सक्राइब किए बिना मत जाएँ। मैंने कुछ सोचा है कि जैसे हर फ्राइडे मोस्टली कोई भी पिक्चर रिलीज़ होती है तो मैं सैटरडे या संडे में उस पिक्चर के ऊपर एक रिव्यू प्लान करूं, स्पेसिफिकली तब जब वो हमारे Bharat के ये कल्चर, हेरिटेज या सनातन धर्म के ख़िलाफ़ या HINDU लोगों के ख़िलाफ़ कुछ घृणा, हेट या कोई भी कुछ भी ऐसा मिस इन्फॉर्मेशन फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, कोई एजेंडा साधना चाह रहे हैं, तो उनके ख़िलाफ़ मैं वीडियो बनाऊंगा। मतलब उनके ख़िलाफ़ नहीं, उस चीज़ को एक्सपोज करते हुए सैटरडे संडे में जब भी ट्राई करूँगा, मेरी पूरी कोशिश रहेगी। आपका क्या कहना है इस थॉट प्रोसेस के बारे में? आपका कुछ सवाल है, सुझाव है तो आप ज़रूर दे सकते हैं। फिर मिलते हैं अगली वीडियो। जय हिंद, वंदे मातरम।
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए।